नमस्कार, आप देख रहे हैं WWE news Hindi YouTube channel. तो गाइस, Brock Lesnar को स्मैकडाउन से सस्पेंड कर दिया गया है और साथ ही उन पर 1 मिलियन डॉलर का जुर्माना भी लगा दिया गया है। लेकिन इसी बीच कई सारे सवाल है कि आखिर Brock Lesnar को सस्पेंड करके जुर्माना लगाने के पीछे की असली वजह क्या है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों को लेकर बात करने वाले हैं। तो वीडियो होगी काफ़ी इंटरेस्टिंग, इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। जैसे कि 22 अक्टूबर की स्मैकडाउन में हमने देखा कि Brock Lesnar ने आकर हर किसी को डिस्ट्रॉय कर दिया और इसी बात से स्मैकडाउन के जनरल मैनेजर एडम पियर्स काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं और वे मेन इवेंट के दौरान इस बात का ऐलान करते हैं कि उन्हें मजबूरन Brock Lesnar को सस्पेंड करना पड़ रहा है। और उसके अगले ही एपिसोड में Brock Lesnar पर 1 मिलियन डॉलर का जुर्माना भी लगा दिया गया, क्योंकि Brock Lesnar ने जो तबाही यहां पर आकर मचाई है, बल्कि जनरल मैनेजर एडम पियर्स के ऊपर भी हमला कर दिया। लेकिन आपको बता दूं कि ये Brock Lesnar को सस्पेंड करने और जुर्माना लगाने के पीछे की असली वजह नहीं है। इसके पीछे की वजह है Brock Lesnar का WWE कॉन्ट्रैक्ट। इसके मुताबिक Brock Lesnar 18 महीनों में सिर्फ 8 बड़े मुकाबले लड़ने वाले हैं और WWE के खास मौक़ों पर ही उनकी अपीयरेंस देखने को मिलेगी। ऐसे में WWE के बड़े इवेंट क्राउन ज्वेल्स में Brock Lesnar का इस साल का पहला मुकाबला देखने को मिला। लेकिन अब WWE का अगला पेपर व्यू सर्वाइवर सीरीज होने वाला है, जहां पर रो वर्सेज स्मैकडाउन के मुकाबले देखने को मिलेंगे। साथ ही चैंपियन वर्सेज चैंपियन के मुकाबलों में यूनिवर्सल चैंपियन Roman Reigns का मैच वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन से होगा। तो ऐसे में सर्वाइवर सीरीज के दौरान Brock Lesnar की अपीयरेंस देखने को नहीं मिलने वाली है और इसलिए Brock Lesnar को WWE से इस तरह से सस्पेंड किया गया कि उनकी और Roman Reigns की स्टोरी लाइन भी जारी रहेगी। साथ ही इस बात को और ज़्यादा हाइप करने के लिए Brock Lesnar पर जुर्माना भी लगा दिया गया, ताकि फैंस इसे और भी ज़्यादा समय तक याद रख पाए और Brock Lesnar भी सर्वाइवर सीरीज तक WWE में नहीं आएंगे। सर्वाइवर सीरीज के बाद TLC pay per view होना था, लेकिन अब WWE ने इसे कैंसिल कर दिया है, इसलिए Brock Lesnar की अपीयरेंस रॉयल रंबल से पहले पॉसिबल नहीं है। लेकिन एक बात जो हमें अभी से तय मान लेनी चाहिए वह यह है कि Brock Lesnar 2022 के पहले पेपर व्यू रॉयल रंबल में वापसी करेंगे, क्योंकि यहीं से रोड टू रेसलमेनिया की असली शुरुआत होती है। और इस बार फिर से कयास लगाए जा रहे हैं कि रेसलमेनिया 38 में यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए Roman Reigns और Brock Lesnar के बीच रीमैच देखने को मिलेगा। इस तरह से एक बार फिर से Brock Lesnar, Roman Reigns और पॉल हेमन के बीच की ड्रामेटिकली स्टोरी लाइन फिर से शुरू होने वाली है। तो गाइज, आपके क्या है ओपिनियन कि Brock Lesnar को सस्पेंड करने के बाद उन पर इतना बड़ा जुर्माना क्यों लगाया? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे कर दीजिएगा लाइक और शेयर। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।